सर, दिल्ली में एक कार्यक्रम के फोटोज hanuman beniwal के यहाँ पे जो आए, आपने देखा होगा कि उसमें आम आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री हैं, आम आदमी पार्टी के राज्यसभा में जो नेता हैं संजय सिंह वो हैं, पंजाब के मुख्यमंत्री हैं arvind kejriwal, सारी टीम वहाँ है। और rajasthan कांग्रेस की जो दो धाराएँ हैं, ashok gehlot कोरोना पॉजिटिव थे, इस कारण हो सकता नहीं जा पाए और उन्होंने अपने प्रतिनिधि dharmendra rathore के माध्यम से वहां उपस्थिति दर्ज करवाई।
ये, ये आप स्पष्ट नहीं कह सकते कि क्या मुख्यमंत्री ने उनको भेजा या वो अपने स्तर पर गए। लेकिन जब चुनावी साल होता है तो इस तरह के जो आयोजन होते हैं, चाहे डिनर पॉलिटिक्स स्टार्ट होती है, लंच स्टार्ट होते हैं, पॉलिटिकल लंच स्टार्ट होते हैं, और उसमें hanuman beniwal की बेटी का जो बर्थडे है उनको, उसको भी उन्होंने एक अवसर के तौर पर इस्तेमाल किया और निश्चित रूप से उन्होंने बुलाया होगा।
जी।
बुलाया होगा तो चूंकि संसद में सारे लोग साथ बैठते हैं, ऐसा तो नहीं है कि अब hanuman beniwal को यहाँ पर इग्नोर किया जा सकता है। वो जितवा पाए या नहीं जितवा पाए, लेकिन हराने की क्षमता अब उनकी हो गई है। एक ज़माने में जो दूसरे दलों की स्थिति हुआ करती थी और जो स्पेस था rajasthan में थर्ड फ्रंट का, उसको उन्होंने काफ़ी कुछ एक्वायर करने की कोशिश की है। तो एक डर ये है कि वो अगर कैंडिडेट कहीं पे उतारते हैं तो हरवा नहीं दें, और कई लोग उसी डर से वहां पर पहुंचे।
खासकर से जहां संभावनाएं वैभव गहलोत के लिए तलाशी जा रही हैं फलोदी में, तो वहां hanuman beniwal का एक बेस बताया जा रहा है। एक dharmendra rathore जहां से खुद तैयारी कर रहे हैं सर। एक पहले ये चलता था कि अजमेर में रघु शर्मा बीजे सॉरी कांग्रेस के एक बड़े वो थे जो सारी पोस्टिंग ट्रांसफर उनके होती थी, और अब रघु शर्मा साइड में हैं और dharmendra rathore सारा कुछ तय कर रहे हैं।
देखिए, राजनीति में वक्त बदलता रहता है एक वक्त में dharmendra rathore रघु शर्मा को फॉलो करते थे और अब रघु शर्मा dharmendra rathore को फॉलो करते हैं।
जी। जी,
और जहां तक hanuman beniwal के वहां जाने की बात है, पुष्कर में जो रूपनगढ़ का इलाका है वहां पर जाट मतदाताओं की बड़ी तादाद है वो प्रभावी भूमिका वहां पर अदा करते हैं।
जी, 2018 के चुनाव में देखा भी
नाथूराम सिनोदिया जो विधायक रहे किशनगढ़ से, वो रूपनगढ़ वाले क्षेत्र में उनका बड़ा प्रभाव रहा है। अब वो उम्रदराज हैं, वो बिल्कुल नागौर से सटा हुआ है, hanuman beniwal की फैन फॉलोइंग है वहां पर। तो hanuman beniwal को खुश रखना ताकि वो अपना कैंडिडेट वहां पर नहीं दे सके ये निश्चित रूप से उनकी चाहत रही होगी।
जी,
और dharmendra rathore पूरे मैकेनिज्म के साथ काम कर रहे हैं अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी को जीतने के लिए। वो लगातार मेहनत कर रहे हैं, लगातार उनकी प्रेजेंस वहां पर है।
मुख्यमंत्री से उनके जो संबंध है, पुष्कर विकास प्राधिकरण उन्होंने बनवाया। यहाँ तक कि जाट वोटों को विनोर करने के लिए पहले से ही चर्चा थी कि वो जाट एसपी यहाँ पर लाने वाले हैं और चूनाराम जाट को एसपी लगवाने के पीछे भी बताया जा रहा है कि dharmendra rathore की रणनीति है। तो वो अलग अलग कास्ट को किस तरह से मोबिलाइज किया जा सकता है, उसको जोड़ा जा सकता है, उसी की कड़ी में उनका hanuman beniwal से मुलाकात है।
वहां पे पायलट खेमे के धुर व्यक्ति जो माने जाते हैं mukesh bhakar, वो भी थे।
mukesh bhakar के इलाके में भी उन्होंने पिछली बार कैंडिडेट उतारा था। और आज की तारीख में अगर नागौर जिले की राजनीति को देखें तो वहां पर जो अभी सत्ताधारी पार्टी है उसमें महेंद्र चौधरी सबसे मजबूत हैं, उसके बाद में विजयपाल मिर्धा मजबूत हैं, चे, चेतन डूडी मजबूत है, लेकिन mukesh bhakar वहां पर बिल्कुल इग्नोर फील कर रहे हैं अपने आप को।
mukesh bhakar जी। डेगाना से बिल्कुल।
रामनिवास गावड़िया जो है वो अपने आप को इग्नोर फील कर रहे हैं।
जी।
और ऐसी स्थिति में संतुलन बनाने के लिहाज से और रिश्ते निभाने के लिहाज से, नए रिश्ते बनाने के हिसाब से आ, उनका hanuman beniwal के यहाँ मौजूद होना कोई बड़ी बात नहीं है। और निश्चित रूप से वो जो भी लोग जा रहे हैं वो बिना किसी निमंत्रण के तो जाएंगे नहीं, उनका एक निमंत्रण रहा होगा और उनको लगा होगा कि इससे रिश्ते ठीक हो।
जी। हाँ, डीएमके के राज्यसभा सांसद तिरुचि शिवा भी वहां पे थे, जो बहुत पुराने 2000 से राज्यसभा में हैं। तो
तो ये ये जो आयोजन है, ये जो बर्थडे पार्टी थी, डीएमके का तो rajasthan में कुछ है नहीं।
जी जी बिल्कुल।
अगर वो सबको बुला रहे हैं, सभी के साथ संपर्क बना रहे हैं, और hanuman beniwal ज्यादा कितना रिजल्ट दे पाएंगे ये देखने वाली बात है, लेकिन उन्होंने अपनी प्रेजेंस संसद में भी शो की है और सब पॉलिटिकल पार्टीज में भी उन्होंने ये बात तो अपने तरीके से पहुंचाई दी है कि वो भी rajasthan की राजनीति में एक बड़ा महत्व रखते हैं।
जी सर।
कम से कम पानी में दे सफाई बेशुमार। इसमें है नेचुरल ऑयल, ये कपड़ों के संग हाथों का भी रखे ख्याल। तो आज ही करें इस्तेमाल ओसवाल, ओसवाल, ओसवाल।
ओसवाल, हर रिश्ते का रखे ख्याल।